दोस्तों, आप भी जानते हैं कि जब भी बॉलीवुड के एडोरेबल कपल सलमान कटरीना का नाम सामने आता है तो हर किसी के बीच सवाल यही होता है कि आखिर ये दोनों शादी क्यों नहीं करते? क्या वाकई में इन दोनों के बीच सिर्फ और सिर्फ दोस्ती है या फिर अब भी है अफेयर का वो राज जिसे ये दोनों छुपा रहे हैं? क्या वाकई में दोनों का रिश्ता शादी के बंधन में बंधेगा या फिर ये दोनों ऐसे ही दोस्ती ही निभाते रहेंगे एक दूसरे के साथ? भला आप सभी के इन सवालों का जवाब तो नहीं, लेकिन हाँ, आप सभी को हम इस खास प्रोग्राम बॉलीवुड हिडन सीक्रेट में एक ऐसे सच से रूबरू कराएंगे जो कि इन्हीं के रिश्ते से जुड़ा है। जी हाँ, नमस्कार, स्वागत है आपका next9news के special show Bollywood hidden secret में। शुरुआत करते हुए इस प्रोग्राम की हमेशा की तरह आज हम आपको बता दें, फिर बात करेंगे हम बॉलीवुड के ही टॉप हिडन सीक्रेट्स के बारे में, जिस सीक्रेट को आज तक छुपा कर रखा जाता रहा है। भला आप शायद ही इस बात से अनजान हो, लेकिन सलमान और katrina kaif के बीच कभी लड़ाई की जो खबरें आई थी वो इस हद तक कड़वे रिश्ते को बयां कर रही थी कि कोई शायद सोच भी ना पाया हो। सलमान और कटरीना के बीच लड़ाई का वो सिलसिला इस हद तक बढ़ गया था कि दोनों शायद एक दूसरे से नजरें मिलाना तो दूर, एक बार भी एक दूसरे का नाम तक नहीं लेना चाहते थे। भाई आखिर क्यों हुई थी दोनों के बीच रिफ्ट की शुरुआत? आखिर क्यों दोनों का रिश्ता पूरी तरह से अफेयर के साथ ब्रेकअप में तब्दील हो गया था? आखिर क्यों दोनों का लिंकअप खत्म हो गया था? क्यों दोनों के बीच का प्यार खत्म हो गया था? क्या थी वो वजह जो सोशल मीडिया पर खूब चर्चा में आई? अगर उस मैगजीन की बात करें जिसमें इन दोनों के रिलेशन को लेकर काफी सारी बातें की गई थी, तो आपको बताना चाहेंगे हम salman khan का कटरीना पर ओवर पॉजिटिव हो जाना काफी ज्यादा उन्हें परेशान कर रहा था। और ऐसे ही कुछ खबरें थी दोनों के बीच झगड़े को लेकर, दोनों के बीच हुए बुरी लड़ाई को लेकर, जिसका सच हम जानेंगे अपने special programme Bollywood hidden secret के इस खास रिपोर्ट के जरिए। तो देखिए स्पेशल रिपोर्ट।
Deep-Neck वाले कपड़ों में जब katrina kaif को देखा salman khan ने, तो किस तरह वो अपना आपा खो बैठे थे और उठाया था उन्होंने अपना हाथ salman khan पर तमाचा जड़ने के लिए। ये एक सवाल था ऐसा जो कि सालों पहले काफी ज्यादा उनके फैंस को दुखी कर गया था। वेल आखिर इन अफवाहों के पीछे का क्या सच था जो कि katrina salman khan के relation, affair, linkup, breakup से जुड़ा हुआ है? आज इस खास रिपोर्ट में हम आपको ये सच बताएंगे, यानी कि katrina kaif और salman khan के फाइट का वो सीक्रेट जानेंगे हम जो कि सलमान और कटरीना के फैंस के लिए है एक बड़ी बात। दरअसल ये सालों पुराना राज है जिस पर से उठा था पर्दा। कटरीना के ही एक करीबी ने किया था खुलासा, सलमान और कटरीना के बीच कोई भी मतभेद नहीं। हालांकि एक मैगजीन रिपोर्ट की माने तो salman khan katrina kaif पर हाथ उठा चुके थे। ये खबरें ये थी कि जब katrina kaif ने एक बेहद ही खूबसूरत फिगर हगिंग ड्रेस में नजर आई। katrina kaif उस ड्रेस में काफी खूबसूरत लग रही थी, लेकिन उनका ड्रेस काफी ज्यादा ओपन होने की वजह से शायद सलमान को पसंद नहीं आया और katrina kaif पर salman khan ने हाथ उठा दिया था। ये खबरें थी मीडिया रिपोर्ट्स की। अगर माने तो इन खबरों को लेकर बॉलीवुड में काफी ज्यादा बज़ क्रिएट किया गया। तब सलमान और कटरीना की जोड़ी बॉलीवुड के पर्दे पर हिट जोड़ियों में से एक थी। दोनों की अफेयर की खबरें हर किसी के जुबां पर छाई रहती थी। दोनों की जोड़ी को लेकर लोग कुछ न कुछ बातें तो जरूर करते थे, लेकिन कटरीना के ही एक दोस्त ने इस तरह की रिपोर्ट का सच बयां किया था कि ये रिपोर्ट सरासर गलत था। कटरीना के एक दोस्त ने बताया ये रिपोर्ट बिल्कुल भी सही नहीं है कि salman khan ने कटरीना पर अपना गुस्सा निकाला और उन पर हाथ उठाया। मैगजीन रिपोर्ट की अगर बात करें तो salman khan जो कि फिल्म सेट पर बैठे हुए थे और अपनी हीरोइन katrina kaif का इंतजार कर रहे थे। वेल जहां उनकी को स्टार katrina kaif मौजूद भी थी। ये खबरें थी कि katrina kaif की ड्रेस सलमान को शायद बिल्कुल पसंद नहीं आई थी और salman khan को ये एहसास हुआ कि यहाँ पर katrina kaif पर हाथ उठा देना चाहिए। मतलब कि गलती या जाने अनजाने में कटरीना पर अपना हक जताते हुए एक बॉयफ्रेंड के तौर पर, एक दोस्त के तौर पर salman khan ने उन पर गुस्सा उतारा। खैर, कटरीना और सलमान का रिश्ता सालों पुराना जो है वो कभी दोस्ती नहीं बल्कि अफेयर को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर भी खूब चर्चा में रहा। खैर, ये बात अलग है कि कटरीना और सलमान दोनों एक दूसरे के साथ फिल्म सेट पर भी क्लोज बॉन्डिंग शेयर कई बार कर चुके हैं, लेकिन तब की ये खबरें थी जब दोनों के बीच लड़ाई हुई और दोनों फिर अलग हो गए थे। ये खबरें काफ़ी चर्चा में रही कि सलमान और कटरीना की सेट पर हुई लड़ाई ने दोनों को अलग कर दिया था। खैर, जुलाई इशू के लिए जब एक मैगजीन के कवर पेज पर ये स्टोरी चर्चा में रही तो लोगों के बीच ये खबरें चर्चा में आने में देर न लगी वेल, कटरीना की ही एक दोस्त ने तब इस पर गुस्सा यानी कि नाराज़गी जताते हुए बताया कि वो सारी खबरें पूरी तरह से गलत थी। कटरीना और सलमान दोनों ने साथ में काम करने का फैसला एक ही फिल्म में इसलिए नहीं लिया था तब जब दोनों को काफ़ी ज़्यादा बिजी रहना पड़ा था। दोनों की शेड्यूल्स काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक थी। salman khan कटरीना की हमेशा परवाह करते हैं और उनका परवाह ही था ये जिसकी वजह से katrina kaif को कई बार परेशानी का सामना भी करना पड़ता था। कटरीना को हमेशा से ख्याल रखना आता है और कटरीना के लिए सलमान का ये प्यार ही था। वेल, katrina kaif salman khan के लिए उनकी फैमिली से कम नहीं थी, ये खुद कहना था उनके ही एक दोस्त का, जिससे आप समझ सकते हैं कि सलमान कटरीना का रिश्ता आज नहीं बल्कि सालों से है काफ़ी गहरा। इस रिपोर्ट में हम आपको इसी के साथ ये भी जानकारी दे दें कि katrina salman khan को लेकर जो कहानियां खूब फैलाई गई थी, दोनों की कमिटमेंट्स को लेकर भी बातें हुई थी। एक अवार्ड समारोह में भी दोनों को लेकर खूब बातें हुई थी। वहीं आपको बता दें, कटरीना की एक फ्रेंड ने खुलासा किया था, people make up a lot of stories only because they couldn't keep up to their commitment of making an appearance at an award function, rumors started flying। मतलब rumors को लेकर ये था उनका नाराज होने का अंदाज। वहीं katrina kaif को लेकर ये उन्होंने कहा था, how did the magazine know what happened inside Katrina's vanity when she had locked it? Katrina Salman Khan दोनों ही एक दूसरे की अच्छे दोस्त रहे हैं। दोनों ने एक दूसरे के साथ हमेशा अच्छी तरह से अपनी बॉन्डिंग पेश की है। वहीं उनका ये भी कहना था कि katrina kaif के पास बहुत सारे प्रोजेक्ट्स होने की वजह से ही उन्होंने एक फिल्म जो कि दोस्ताना के दूसरे सीक्वल को लेकर था वो मना कर दिया था। डायरेक्टर करण जौहर के इस फिल्म के ऑफर को कटरीना ने जानबूझकर मना किया था क्योंकि तब वो काफ़ी ज़्यादा बिजी थी और उनके पास तमाम ऐसे काम थे जिसे करना ज़रूरी भी था। अब सोचिए ज़रा, क्या वाकई में सलमान कटरीना के बीच कभी भी कोई लड़ाई नहीं हुई? क्या वाकई में दोनों के अफेयर का जो दी एंडिंग था वो उसके पीछे सलमान और कटरीना की जोड़ी के बीच उनकी दोस्ती ही गहरी थी और उनकी मोहब्बत में थोड़ी सी कमजोरी थी? क्या वाकई में सलमान कटरीना के बीच कभी कोई अफेयर ही नहीं रहा? कटरीना उनकी सिर्फ दोस्त रही और परिवार का हिस्सा रही? ये सब सवाल हमेशा की तरह आज भी एक सवाल बना है।
यकीन करना वाकई बेहद कठिन है कि सलमान और कटरीना के बीच कभी लड़ाई हुई होगी। शायद यही वजह थी कि katrina kaif की तरफ से उनके किसी करीबी का सामने आकर जवाब देना, दोनों के रिश्ते पर बात करना, salman khan की फैमिली की तरह है कटरीना, ये बात कह देना लोगों को इतना पसंद आया कि लोग भी उन्हीं की तरह भूल गए पुराने गिले शिकवे को और दोनों ने अपना ही लिया एक दूसरे के साथ अपनी दोस्ती को। फैंस ने भी अपना लिया इनके रिश्ते को, तभी तो फिल्म टाइगर जिंदा है को जबरदस्त मिली कामयाबी। पूरे 5 साल बाद सलमान कटरीना की जोड़ी पर्दे पर नजर आई और दोनों को एक दूसरे के साथ देखना फैंस ने काफी पसंद किया गया। और तो और ब्रेकअप के बाद दोबारा इनका एक दूसरे के साथ मिलना, फिल्मी पर्दे पर रोमांस करना और तो और एक बेटे के पेरेंट्स बन जाना टाइगर जिंदा है में दोनों को साथ देखना लोगों को काफी पसंद आया। शायद यही वजह है कि अब भारत फिल्म को लेकर सलमान काफी एक्साइटेड है, कटरीना भी एक्साइटेड है और इस फिल्म में उन दोनों को फिर से मिलाया जा रहा है। लेकिन देखना होगा कि इन दोनों की जोड़ी क्या वाकई में बॉलीवुड के पर्दे पर फिर रंग लाएगी। ये देखना होगा फिल्म भारत के रिलीज होने के बाद जब सिनेमा घरों में फिर से सलमान कटरीना की जोड़ी धमाल करेगी। वक्त आ गया है आज अब इसी के साथ यहीं पर इस प्रोग्राम का दी एंड करने का, तो मुझे अब दीजिए इजाजत। अगली बार लौटेंगे फिर से इसी तरह से सल्लू मियां और कैट यानी कि बारबी डॉल की लव स्टोरी को लेकर कुछ ऐसी ही दिलचस्प खबरों से आपको अपडेट कराने के लिए। तब तक के लिए देखते रहें आप हमारा चैनल next9news और इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।